बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel S P study point पर। मैं सोनू आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस क्लास के अंतर्गत हम डिस्कस करेंगे BSc first year second semester chemistry, जिसमें हम पढ़ रहे थे bio organic and medicinal chemistry. दोस्तों bio organic and medicinal chemistry में हमने फर्स्ट यूनिट स्टार्ट किया था, जिसमें आज हमारा ये पांचवा लेक्चर होगा और आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे फ्रक्टोज के बारे में। फ्रक्टोज क्या होते हैं, फ्रक्टोज की फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होगी, केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होगी और साथ ही साथ इसके प्रिपरेशन मेथड पर भी हम डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। सभी लोग जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग क्लास ज्वाइन कर पाएँ। दोस्तों ये क्लास नई एजुकेशन पॉलिसी यानी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में जो लागू हुई है उसके तहत आपका जो नया सिलेबस है उसी के पैटर्न पर आपकी क्लास चलाई जा रही है। ये सभी यूनिवर्सिटी के लिए है, चाहे आप जिस यूनिवर्सिटी में हों। ठीक है मित्रों, आज आप सबकी क्लास में लेट हो गया है, रोज़ रात आठ बजे आपकी क्लास होगी। आज आपकी क्लास का टाइमिंग मैंने पहले ही आप लोग को मैसेज दे दिया था कि आज रात नौ बजे आपकी केमिस्ट्री की क्लास होगी। हालांकि कल से मैं प्रयास करूंगा कि अपने टाइम पर निर्धारित समय जो आठ बजे है उसी टाइम पर क्लास लगाई जाए। दोस्तों इस क्लास का पीडीएफ आपको Teligram channel पर मिलेगा, जहां पर आपको पुराने पीडीएफ भी मिल जाएंगे जो पहले भी क्लास हुई है, और जिन्होंने पहले की क्लास नहीं देखी है प्लेलिस्ट में क्लास देख लीजिए। Teligram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या आप सर्च कर लें टेलीग्राम पर SP study channel first, वहां से आपको चैनल का नाम मिलेगा और वहां से आप ज्वाइन कर पाएंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्लास को। तो आज हम फाइनली फ्रक्टोज पर बात करेंगे। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने ग्लूकोज का स्ट्रक्चर देखा था, ग्लूकोज का स्ट्रक्चर यानी कार्बोहाइड्रेट का क्लासिफिकेशन एक देख लिया, ग्लूकोज का स्ट्रक्चर देख लिया, साइक्लिक स्ट्रक्चर, रिंग स्ट्रक्चर। आज हम फ्रक्टोज स्टार्ट करेंगे और फ्रक्टोज को समझेंगे। तो फ्रक्टोज जैसे ग्लूकोज का सामान फार्मूला होता था, ग्लूकोज और फ्रक्टोज का जो फार्मूला होता है वो सेम होता है। ग्लूकोज का अगर हम बात करें फार्मूला, तो ग्लूकोज का फार्मूला होता है C six H twelve O six. हालांकि अगर हम बात करें फ्रक्टोज की, तो फ्रक्टोज का भी फार्मूला क्या होता है मित्रों, C six H twelve O six होता है। अगर बात करें फ्रक्टोज के I P S C nomenclature की, तो फ्रक्टोज का जो I P S C नाम होगा वो क्या होगा, फ्रक्टोज ही होगा। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। चलिए आगे ध्यान देंगे दोस्तों, इसका मोलर मास क्या होता है। फ्रक्टोज का मोलर मास होता है वन एट्टी पॉइंट, एक सौ अस्सी पॉइंट एक छः ग्राम ग्राम प्रति मोल इनवर्स। ठीक है, अगर हम ससेप्टिबिलिटी की बात करें तो इसकी ससेप्टिबिलिटी होती है फोर थाउजेंड ग्राम प्रति लीटर। अगर डेंसिटी की बात करें, फ्रक्टोज की डेंसिटी कितनी होती है, one point six nine four gram centimetre cube होती है। ठीक है दोस्तों, इतनी बात समझ में आ गई। आगे हम कैसे लिखना है इसकी डेफिनेशन क्या होगी उसके बारे में बताएंगे, आप लोग बिल्कुल परेशान नहीं रहिए, जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो मैं आप लोग को दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए इसकी खोज देखिए, फ्रक्टोज की खोज कब की गई थी? फ्रक्टोज की खोज दोस्तों अठारह सौ सैंतालीस में अगस्टन पियरे ने की थी। फ्रक्टोज की अगर खोज की बात की जाए तो फ्रक्टोज की खोज अठारह सौ सैंतालीस में अगस्टन पियरे ने की थी, ठीक है दोस्तों, इतनी बात समझ में आ गई। फ्रक्टोज को किसके नाम से जानते हैं? फ्रक्टोज को हम it is also called fruity sugar, इसको हम फ्रूटी शुगर के नाम से भी जानते हैं। कभी कहीं फ्रूटी शुगर अगर लिखा होगा तो आप जान जाइए क्या है, फ्रक्टोज है। और this is also known as levulose, इसे लेबुलोस के नाम से भी जानते हैं। तो दो बात आप ध्यान रखेंगे कि फ्रक्टोज को ही फ्रूटी शुगर कहते हैं और फ्रक्टोज को ही लेबुलोस कहते हैं। चलिए अब हम इसके डेफिनेशन की बात करते हैं। इसके ये तो रहा इसका सामान्य इंट्रोडक्शन, ठीक है दोस्तों। वीडियो पसंद आ रही हो प्लीज़ वीडियो को सभी लोग जोरदार तरीके से लाइक कर दीजिए और हमारे जितने भी चैनल पर जितने भी छात्र छात्राएं नए आए हैं प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करेंगे ताकि क्लास का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे, ठीक है दोस्तों। फ्रक्टोज, अब फ्रक्टोज को हम समझते हैं कि आपको लिखना कैसे है फ्रक्टोज और इसको समझना, बाकी आप समझ गए होंगे फ्रक्टोज के बारे में। Fructose is another commonly known as monosaccharide. दोस्तों फ्रक्टोज जो है, fructose is another commonly known as monosaccharide having the same molecular formula as the glucose. Fructose जो है, फ्रक्टोज का अनदर नाम मोनोसैकेराइड को ही फ्रक्टोज कहते हैं, जिसके पास सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है ग्लूकोज के जैसा, उसी को क्या कहते हैं, फ्रक्टोज कहते हैं। It is laboratory because it rotate the plane of polarise light towards the left. दोस्तों ये प्रयोगशाला में, इसके प्रयोगशाला विधि, जब हम प्रयोगशाला में इसका निर्माण करते हैं मॉलिस टेस्ट के द्वारा, तब इसकी जो, अ, प्लेन पोलराइज लाइट होती है वो क्या होती है, toward to left, left to right क्या करती है, मूव करती है। It is the present in evidently in fruits. दोस्तों ये जो आपका फ्रक्टोज है ये फ्रूट्स में पाया जाता है, यानी फलों में पाया जाता है। That why it is called fruity sugar, इसीलिए इसे क्या कहते हैं, फ्रूटी शुगर के नाम से जानते हैं। फ्रक्टोज को हम लेबुलोस के नाम से भी जानते हैं और ये जो है फ्रूट्स में प्रेजेंट होता है। जैसे कि ये पाया जाता है, कहाँ कहाँ पर पाया जाएगा, ये मीठे फलों में पाया जाएगा, ये मीठे फलों में पाया जाएगा। और साथ ही साथ शहद, ये फ्रक्टोज जो है आपका शहद में पाया जाएगा। जैसे कि बेल में भी फ्रक्टोज पाया जाता है, जामुन में भी पाया जाता है। और अधिक जड़ों वाली, ध्यान देते रहेंगे, नोट करते रहेंगे, अधिक जड़ों वाली सब्जियों में फ्रक्टोज पाया जाता है। फ्रक्टोज की खोज अठारह में आइंस्टीन पियरे ने की थी। इतनी बात समझ में आ गई। और फ्रक्टोज को ही फ्रूटी शुगर के नाम से जानते हैं। तो अब हमने फ्रक्टोज को डिफिनेशन भी देख लिया कि इसका डिफिनेशन क्या होगा और इसका सामान्य परिचय। अब हम बात करेंगे फ्रक्टोज के फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में। फ्रक्टोज की फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती है? तो फ्रक्टोज का जो सबसे पहले तो आप ध्यान देंगे कि it is the sweetest of all known sugar. दोस्तों ये मीठे पदार्थों में पाया जाता है, मीठे फलों में पाया जाता है। जैसे कि शुगर केन की बात करें तो उसमें भी क्या पाया जाता है दोस्तों, फ्रक्टोज पाया जाता है, ग्लूकोज पाया जाता है। साथ ही साथ it is readily soluble in water, ये जो है पानी में घुलनशील है। ये रेडली यानी ये जल्दी घुलनशील है किसमें, पानी में। दिया गया separating the soluble in alcohol and insoluble in water, यानी इनसॉल्युबल इन ईथर। ये जो है कम घुलनशील, अल्कोहल में बहुत कम आबले है, कल अल्प विलेय है, यानी अल्प विलेय है। लेकिन अगर बात करें ईथर में तो ये ईथर में अविलेय है, ईथर में घुलनशील नहीं होगा। फ्रक्टोज जो होता है वो पानी में बिल्कुल घुलनशील है, अल्कोहल में ये कम घुलनशील होता है। और बात करें ईथर की तो ईथर में ये बिल्कुल अघुलनशील है। ठीक है, it is the white crystalline solid, ये जो है सफ़ेद क्रिस्टलीय ठोस है। इसका मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, 375 केल्विन। बात करें फ्रक्टोज के मेल्टिंग पॉइंट की, पूछ लिया जाता है आपको, फिजिकल प्रॉपर्टीज पूछा जाएगा, केमिकल प्रॉपर्टीज पूछा जाएगा। अब इस पर थोड़ा सा मैं आपको बता दूं सबसे पहले कि क्वेश्चन क्या बनेगा आपके एग्जाम में। bsc second semester वाले छात्र छात्राएं ध्यान दें। क्वेश्चन बनेगा कि what is fructose, give the physical and chemical properties of fructose. पहला क्वेश्चन ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन क्या बनेगा, दूसरा क्वेश्चन बनेगा give the cyclic structure of fructose. दो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहला प्रश्न का आंसर आपको मिल रहा है, दूसरा का, दूसरे प्रश्न का स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर की बात कल की क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज में आपने देख लिया कि ये जो है एक क्रिस्टलनीय, ये क्रिस्टल लाइन सॉलिड होता है, यानी कि ये सफ़ेद क्रिस्टलीय ठोस होता है। इसकी जो मेल्टिंग पॉइंट होती है वो 375 केल्विन होती है। अगर हम फ्रेश सॉल्युबल इन फ्रूट्स की बात करें, फ्रक्टोज है द स्पेसिफिक रोटेशन, इसका स्पेसिफिक रोटेशन जो होता है वो कितना होता है, 133 डिग्री सेंटीग्रेड, माफ करिएगा 133 डिग्री। Which changes to, जब ये लेबोरेटरी मेथड में क्या किया जाता है, रोटेट किया जाता है, तो ये चेंज होकर बानवे डिग्री पर क्या करता है, मूव कर देता है और वहाँ पर म्यूटेशन, और होता किसके कारण है, ये म्यूटेशन के कारण होता है, म्यूटेशन के कारण। देखिए जब स्पेसिफिक रोटेशन, स्पेसिफिक रोटेशन अगर पूछा जाए आपसे कि इसका स्पेसिफिक रोटेशन कितना होता है पोलराइज लाइट के थ्रू, तो इसका स्पेसिफिक रोटेशन होता है 133 डिग्री।
लेकिन जब इसको हम लेबोरेटरी मेथड में क्या करेंगे, चेंज करेंगे, किसके कारण चेंज होगा, म्यूटेशन के कारण। जब म्यूटेशन के कारण चेंज हो जाएगा तो इसका जो कोण बनेगा, जो इसका एंगल बनेगा वो कितना बन जाएगा, बानवे डिग्री का एंगल बनेगा। ठीक है, चलिए तो फिजिकल प्रॉपर्टीज भी हमने देख ली, इतना ही आपको फिजिकल प्रॉपर्टीज में लिखना है। अब हम बात करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में। केमिकल प्रॉपर्टीज बात करेंगे तो सबसे पहले हम रिएक्शन कराएंगे due to L ketonic group के कारण। सबसे पहले हम कीटोनिक ग्रुप से इसका रिएक्शन कराएंगे। फ्रक्टोज का आप स्ट्रक्चर इस प्रकार से बना सकते हैं। अगर खुली संरचना की बात करें तो खुली संरचना इस प्रकार से बनेगी दोस्तों। यहाँ पर आप लगा देंगे एच ओ एच, यहाँ पर आप लगा देंगे फिर ओ एच। देखिए ये जिस प्रकार से लिखा है इसी प्रकार से ये जो है परीक्षण करके इसका स्ट्रक्चर तैयार किया गया। इसको आप इधर उधर नहीं कर सकते। जहाँ पर ऑक्सीजन ग्रुप लगा है, जहाँ पर अल्कोहलिक ग्रुप लगा है वहाँ पर ही अल्कोहलिक लगेगा, जहाँ हाइड्रोजन लगा है वहाँ हाइड्रोजन लगेगा। ठीक है, तो आप स्ट्रक्चर मैंने पहले भी बताया था, स्ट्रक्चर आप देख लीजिएगा। फिलहाल यहाँ पर स्ट्रक्चर दिया गया है फ्रक्टोज का, यहाँ पर C H two O H, यहाँ पर सी ओ और यहाँ पर दिया गया सी एच ओ एच का होल थ्राइज और C H two O H. आपको पता है कि इसमें छः कार्बन होंगे और इसमें चार कायरल कार्बन होते हैं। फ्रक्टोज और ग्लूकोज में कितने, चार कायरल कार्बन होते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एक दो, दो आपका कार्बन हो गया, यहाँ पर पाँच और एक छः, छः कार्बन हो गया। अब हाइड्रोजन की संख्या आप देख सकते हैं तो व्यवस्थित है हाइड्रोजन भी। अब इसका क्या हो रहा है, रिएक्शन विथ हाइड्रोजन साइनाइड। क्या करा रहे हैं हम, फ्रक्टोज का रिएक्शन करा रहे हैं किसके साथ, हाइड्रोजन साइनाइड के साथ। अब हम हाइड्रोजन साइनाइड के साथ रिएक्शन करेंगे तो आपको देखेंगे सी एच टू ओ एच आपको ऐसे ही लिख देना है। यहाँ पर देखिए जो सी ओ ग्रुप था इसके साथ क्या जुड़ जाएगा, एक एच ग्रुप जुड़ जाएगा और सी एन लग जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ओ एच ग्रुप लग गया और यहाँ पर क्या लग गया है, यहाँ पर सी एन ग्रुप लग गया है। बाकी का आपको ऐसे ही रख देना है। अब इसका फार्मूला क्या बनेगा, इसका फार्मूला बन जाएगा फ्रक्टोज साइनोहाइड्रिन। इसका फार्मूला क्या बन जाएगा, फ्रक्टोज साइनोहाइड्रिन। अगर आपको अपने मन से इसका, अपने मन से इसका जो है बनाकर लिखना है, इसका लैंग्वेज लिखना है कि आप किस प्रकार से इसका निर्माण करेंगे, तो आप लिख सकते हैं when fructose is react with H C N then formed cyanohydrin. क्या मिलेगा, साइनोहाइड्रिन आपको प्राप्त हो जाएगा। जब आप फ्रक्टोज का रिएक्शन हाइड्रोजन साइनाइड के साथ करवाएंगे तो हमें फाइनली मिल जाएगा साइनोहाइड्रिन। साइनोहाइड्रिन का फार्मूला क्या होगा दोस्तों, आप यहाँ पर लिखते थे C six H twelve O six, ये फ्रक्टोज का फार्मूला था। यहाँ पर ऐड क्या हो रहा है, एच सी एन ऐड हो रहा है, एच सी एन आप ऐड कर देंगे। ठीक है, तो किसका फार्मूला हो जाएगा, फ्रक्टोज साइनोहाइड्रिन का। इसी प्रकार से आपको क्या कहना देना है, केमिकल प्रॉपर्टीज देनी है प्यारे दोस्तों। अब हम बात करेंगे दूसरे प्रॉपर्टीज के बारे में। दूसरा हम रिएक्शन कराएंगे रिएक्शन विद the हाइड्रोक्सीलाइमिन के साथ। हाइड्रोक्सीलाइमिन का फार्मूला क्या होता है दोस्तों, हाइड्रोक्सीलाइमिन का फार्मूला अगर बात करें तो हाइड्रोक्सीलाइमिन का फार्मूला होता है, क्या होता है, चलिए यहाँ पर दिया गया है। सबसे पहले हम फ्रक्टोज, फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर सबको पता है। अब यहाँ पर जो कॉम्बिनेशन हो रहा है, या देख लीजिए आप, यहाँ पर जो कॉम्बिनेशन होगा ये ऑक्सीजन और किसका होगा, हाइड्रोजन का होगा। लेकिन आपको सबसे पहले फार्मूला तो पता होना चाहिए कि जो है हाइड्रोलाइमिन का फार्मूला किसका होता है। सभी लोग कमेंट करके बताइए, हाइड्रोक्सीलाइमिन का फार्मूला, हाइड्रोक्सीलाइमिन का फार्मूला क्या होगा। चलिए सभी लोग कमेंट करके बताइए। तो इसका फार्मूला होता है दोस्तों, हम लिख सकते हैं इसको H two N single bond O H के नाम से। इसे हम क्या कहते हैं, हाइड्रोक्सीलाइमिन कहते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हाइड्रोक्सीलाइमिन का क्या हो रहा है reaction, fructose react hydroxylamine from the oxamine. दोस्तों जब फ्रक्टोज रिएक्ट करेगा हाइड्रोक्सीलाइमिन के साथ तो हमें क्या प्राप्त होगा, ऑक्सीमिन प्राप्त होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रक्टोज का रिएक्शन करा रहे हैं किसके साथ, किसके साथ करा रहे हैं दोस्तों, हाइड्रोक्सीलाइमिन, जिसका फार्मूला हमने आप लोग को बता दिया। इसका फार्मूला होता है H two N O H, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे ये किससे रिएक्शन कर रहा है, ध्यान देंगे सभी लोग। यहाँ पर C H two O H reaction हो रहा है, यहाँ पर डबल बॉन्ड लगा हुआ है और यहाँ पर बाहर जो निकल जाएगा वो क्या निकल जाएगा, एच टू ओ यहाँ पर बाहर निकलेगा। यहाँ पर क्या निकलेगा, एच टू ओ बाहर निकलेगा और सी डबल बॉन्ड के साथ क्या जुड़ जाएगा, एन ओ एच जुड़ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं C H two O H आपका जिस प्रकार से था फ्रक्टोज में ऐसे ही हमने रख दिया, यहाँ पर लगा दिया सी डबल बॉन्ड, यहाँ पर लगा दिया N O H, N O H लगा दिया, single bond C H three O H C का होल थ्राइस और सी एच टू ओ एच। आपका यहाँ पर जो बाहर निकलेगा वो क्या निकलेगा, एच टू ओ बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये रिएक्शन हो गया हाइड्रोक्सिलामिन के साथ। अगला रिएक्शन आपका है reaction with phenyl hydrazine. Phenyl hydrazine के साथ हम रिएक्शन कराएंगे, किसका, फ्रक्टोज का। तो जब हम फ्रक्टोज का रिएक्शन फेनिल हाइड्रोजन के साथ कराते हैं तो हमें क्या प्राप्त होगा, जल्दी से आप लोग बताइए हमें क्या प्राप्त हो जाएगा। तो जब हम रिएक्शन करा देंगे तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, ग्लूकोज फेनिल हाइड्रोजन। क्या प्राप्त होगा दोस्तों, ग्लूकोज फेनिल, फेनिल,
ऊ का बोलता हो?
हिंदी में लिख दे रहा हूँ ताकि आप लोगों को क्लियर हो जाए, फेनिल
उधर तो मतलब जाके तैयार होके घोड़ा।
हाइड्रोजोन। ठीक है दोस्तों, अब हम रिएक्शन करा के इसका रिएक्शन समझ लेते हैं, इसका मैकेनिज्म किस प्रकार से हुआ है वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फ्रक्टोज दिया गया है, फ्रक्टोज। अब रिएक्शन करा रहे हैं फेनिल हाइड्रोजन का। तो फेनिल हाइड्रोजन का फार्मूला क्या होता है? फेनिल हाइड्रोजन का फार्मूला होता है C six H eight N two. ये किसका फार्मूला है? Phenyl hydrazine. तो जब हम फ्रक्टोज का रिएक्शन कराएंगे फेनिल हाइड्रोजन के साथ तो हमें क्या प्राप्त होगा दोस्तों? तब हमें क्या प्राप्त होगा? मैंने आप सबको अभी बताया तुरंत, क्या बताया है जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। फ्रक्टोज फेनिल हाइड्रोजन प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर आप रिएक्शन देख सकते हैं, इसमें क्या हो रहा है, सिंपल सा कुछ नहीं करना है आपको। यहाँ से आपको क्या करना है, एच टू ओ निकाल देना है। जो यहाँ पर एच टू ओ है इसको हमें निकाल देना है, यहाँ पर प्लस में रख देना है और साथ में जोड़ देना है C six H five H N two. या आप इस स्ट्रक्चर को इस प्रकार से लिख सकते हैं सी एच टू ओ एच। एक बार फिर से मैं बता दे रहा हूँ क्या लिख सकते हैं दोस्तों, C H two O H C double bond N two H C six H five, यहाँ पर लगा देंगे सी एच ओ एच का होल थ्राइस और सफिक्स में डाल देंगे C H two O H. ठीक है, तो ये आपका केमिकल प्रॉपर्टीज़ हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के जब भी आपसे केमिकल प्रॉपर्टीज़ पूछी जाए, समझ में आ गया आपको, केमिकल प्रॉपर्टीज़ कम से कम आप दो से तीन केमिकल प्रॉपर्टीज़ देंगे। केमिकल प्रॉपर्टीज़ में क्या होता है कि जिस प्रो, आप, जिस प्रोडक्ट का आप केमिकल प्रॉपर्टीज़ करा रहे हैं, ठीक है, उसका क्या करेंगे, उस उत्पाद को लेकर के किसी अदर फार्मूले से रिएक्शन कराएंगे और एक नया उत्पाद बना देंगे। ठीक है, यही इसका केमिकल रिएक्शन होता है। अब हम बात करेंगे रिएक्शन आप, हमने अभी कीटोनिक ग्रुप से रिएक्शन देखा, अब हम एल्को, एल्कोहलिक ग्रुप से देखते हैं कि एल्कोहलिक ग्रुप से रिएक्शन कराने पर हमें क्या प्राप्त होगा। तो हम क्या कराएंगे, एस्टिलेशन कराएंगे with the acetic anhydride. Acetic anhydride के साथ रिएक्शन करा देंगे तो हमें क्या प्राप्त, प्राप्त हो जाएगा, फ्रक्टोज पेंटा एसीटेट प्राप्त होगा, फ्रक्टोज पेंटा एसीटेट प्राप्त होगा। जब भी ग्लूकोज का, माफ करिएगा दोस्तों, जब भी फ्रक्टोज का या ग्लूकोज का आपसे केमिकल प्रॉपर्टीज पूछा जाएगा तो आप पहला बताएंगे रिएक्शन विथ कीटोनिक ग्रुप, पहले आप कीटोनिक ग्रुप बता देंगे, फिर आप नंबर बी डाल करके एल्कोहलिक ग्रुप या एल्डिहाइडिक ग्रुप, दोनों आपको बताना अनिवार्य है। तो हमने एल कीटोनिक ग्रुप देख लिया, अब हम यहाँ पर देख लेते हैं एल्कोहलिक ग्रुप। तो एल्कोहलिक ग्रुप में फ्रक्टोज का रिएक्शन कराएंगे एसिटिक एनहाइड्राइड से। एसिटिक एनहाइड्राइड का फार्मूला क्या होता है, सी एच थ्री सी ओ का होल थ्राइस इंटू ओ।
ठीक है, ये पाँच दो दिया, यहाँ पर क्या दिया गया, इंटू में दिया गया है, यानी कि बैलेंसी के लिए यहाँ पर पाँच जोड़ा गया है। ठीक है, अब यहाँ पर क्या हो गया, पाँच अणु हो गए एसिटिक एनहाइड्राइड के, क्या हो गए, पाँच अणु हो गए। तो ये किस लिए किया गया कि यहाँ पर जो रिएक्शन है वो संतुलित हो जाए। अब इस रिएक्शन को थोड़ा सा समझना है, आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा। ये फ्रक्टोज दिया गया है और यहाँ पर एसिटिक एनहाइड्राइड से इसका रिएक्शन हो रहा है। एसिटिक एनहाइड्राइड का फार्मूला होता है C H three C O का होल टाइस इंटू टू। अब हम इसका रिएक्शन करा देंगे तो यहाँ पर क्या करेंगे, C H two O H जो था, C H two O H यहाँ पर था, तो यहाँ पर C H two O H की जगह पर हम C O C H three जोड़ देंगे। क्या जोड़ देंगे, सी ओ सी एच थ्री यहाँ पर क्या करेंगे, जोड़ देंगे। अब यहाँ पर हो गया सी ओ, अब यहाँ पर भी क्या करेंगे, सी एच ओ एच था, यहाँ पर एच की जगह पर क्या करेंगे, सी ओ सी एच थ्री का होल थ्राइस जोड़ देंगे और लास्ट में भी क्या करेंगे, सी ओ सी एच थ्री जोड़ देंगे। तो इसमें कितना हो गया, एक दो तीन और कुल मिलाकर चार, तो कुल, और यहाँ पर तीन दिया गया है तो तीन यही हो गया, दो पाँच, पाँच हमने रिएक्शन कराया था, तो कुल मिलाकर के बैलेंसी बराबर हो रही है और यहाँ पर बाहर निकल जाएगा five C H three C W O H. आप समझ लीजिएगा इस रिएक्शन को, एक बार फिर से मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। देखिए पांच अणु दिए गए हैं एसिटिक एनहाइड्राइड के, तो यहाँ पर दिया गया C H two O H दिया हुआ था, यहाँ ओ एच दिया हुआ था, तो सी एच टू ओ जोड़ लीजिए, एच की जगह पर क्या हो रहा है, यहाँ पर सी ओ सी एच थ्री जोड़ा जा रहा है, C H three C O C H three, यानी कि ये जो अणु है ये जोड़ा जा रहा है। और यहाँ पर कितने अणु हैं, पाँच दूनी दस, दस एसिटिक एनहाइड्राइड हैं। ठीक है, यहाँ पर दो तो पहले मल्टीप्लाई में था और पाँच ये इंटू तो दस हो गया, तो यहाँ पर कितना हो गया, एक अणु यहाँ पर आ गया सी ओ। अब यहाँ पर देखेंगे सी एच, यहाँ पर क्या दिया था, सी एच ओ एच का होल थ्राइस, यहाँ पर सी एच ओ एच की जगह पर सी ओ सी एच थ्री दिया गया, यहाँ पर तीन, तो तीन एक चार ये हो गया, और यहाँ पर तीन चार तीन सात और सात पाँच क्या हो गया, हो गया सात पाँच, यानी कि रिएक्शन इसका बैलेंस हो गया। तो कुल मिलाकर जो आपको प्राप्त हो जाएगा वो फ्रक्टोज पेंटाएसीटेट प्राप्त हो जाएगा। मैं बोर्ड पर समझाऊंगा आपको जल्दी ही, जल्दी ही आपको बोर्ड पर क्लास मिलेगी, तब आपको मैकेनिज्म बहुत ही अच्छे से समझ में आएगी। दोस्तों इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम है मेरे पास, इसलिए बोर्ड पर नहीं पढ़ा पा रहा हूँ, तो अभी आपको कोऑपरेट करना होगा, जो समझ में आ रहा है आपको, और नहीं समझ में आ रहा है तो आप कमेंट करके बताइए, मैं प्रयास करूँगा समझाने का। ठीक है, मैं जल्द ही आपको टेक्स्ट क्लास भी दूंगा और इसका नोट्स प्रिपेयर करा के मैं आपको Teligram channel पर दे दूंगा। तो हमने देख लिया कुल मिलाकर के फ्रक्टोज का इंट्रोडक्शन, साथ ही साथ हमने केमिकल प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस किया और इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या है वो भी हमने डिस्कस कर लिया। अगली क्लास में हम डिस्कस करेंगे फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर के बारे में।
फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर कैसा होता है इसके बारे में अगली क्लास होगी दोस्तों, ठीक है। तो इतनी बात समझ में आ गई आप सबके पास। तो आप लोग को क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपकी फिजिक्स और मैथ की क्लास, जितने भी मैथ और फिजिक्स के स्टूडेंट हैं वो सभी लोग ध्यान दें, अब आपकी रेगुलर क्लास होगी। हालांकि आज रात दस बजे से आपकी क्लास होगी, माफ़ करिएगा नौ बजे आपकी क्लास की टाइमिंग है, लेकिन आज केमिस्ट्री की क्लास नौ बजे हो रही है, इसलिए अब आपकी क्लास दस बजे कर दी गई है। हालांकि कल से आपकी क्लास नौ बजे ही संचालित की जाएगी। प्यारे दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा। आपको फिजिक्स और मैथ पवन सर पढ़ाएंगे, तो आप लोग कोऑपरेट करने का प्रयास करेंगे। आप सभी लोग वीडियो कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। सर को थोड़ा सा आप लोग अपनी तरफ से भी आश्वासन दीजिए ताकि वो भी आप लोग के लिए अच्छा कंटेंट ला सकें। आपको आपकी तरफ से जो भी आपके लिए उपयुक्त हो आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से वो आपको अच्छे से पढ़ा सकें और आप सबके लिए उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए वो आगे बढ़ेंगे ताकि आपका एग्ज़ाम अच्छे से हो सके। तो आप लोग कोऑपरेट करने का प्रयास करेंगे दोस्तों। सभी लोग से निवेदन है, जब भी क्लास हो तो आप लोग क्लास में उपस्थित हो जाया करिए। केमिस्ट्री की क्लास के लिए आपको दिक्कत थी तो केमिस्ट्री की क्लास अब आपको रेगुलरली मिलेगी। साथ ही साथ जूलॉजी और बॉटनी की क्लास भी अब आपकी संचालित की जाएगी। तो कुल मिलाकर के हमने आपको बता दिया है इम्पोर्टेंट। ये आपको अगर नहीं समझ में आता है, मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो मैं आपको वही पढ़ा रहा हूँ, आपको वही बता रहा हूँ जो आपके एग्ज़ाम में आना है, जो आपके एग्ज़ाम में पूछा जाना है, मैं वही बता रहा हूँ। तो अगर आप नहीं भी समझ पा रहे हो तो इसको कम से कम दस बार यही स्ट्रक्चर लिखकर तैयार कर लीजिए, क्योंकि जब भी आपसे केमिकल प्रॉपर्टीज़ पूछा जाएगा मित्रों तो यही पूछा जाएगा। इसलिए आप केमिकल प्रॉपर्टीज़, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ और आज की ये पूरी की पूरी क्लास एक बार फिर से रिवीजन करके तैयार कर लीजिएगा, ये आपके एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगली क्लास में, और अगली क्लास में थोड़ा सा और बेहतर समझाने का मैं प्रयास करूंगा। साथ ही साथ इसका सॉल्यूशन मॉडल पेपर आपको दे दिया गया है, तो मॉडल पेपर का सॉल्यूशन फ्रक्टोज को ख़त्म करने के बाद में एक लेक्चर आपका और होगा जिसमें हम माल्टोस, लैक्टोज को डिस्कस करेंगे, और आपका जो लास्ट लेक्चर होगा वो reducing and non reducing sugar के बारे में होगा। उसके बाद इस चैप्टर को समाप्त करेंगे और चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा करके, आंसर करा करके इसको ख़त्म करेंगे। दूसरा चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ताकि सिलेबस आपका बहुत लंबा है और अभी स्टार्ट हुई है क्लास तो ज़्यादा लेट ना हो, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।